आप मुझे पसंद करो या ना करो, आप मुझे इग्नोर नहीं कर सकते। या मैं नहीं, ये कह रहा है Stress Concentration, क्योंकि Machine Design में Stress Concentration को इग्नोर करना हमारी मूर्खता है। क्योंकि अगर हम मशीन को डिज़ाइन कर रहे हैं और Stress Concentration के वैल्यू को हमने कंसिडर नहीं किया तो हमारा जो मटेरियल है, मशीन है हमारा, वहीं पर फेल कर जाएगा। तो Stress Concentration तो आएगा ही आएगा, आप इसे किसी भी तरह से हटा नहीं सकते, इसको आप जीरो कर ही नहीं सकते। क्योंकि अगर आप मशीन की डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसमें आप होल तो बनाना ही पड़ेगा आपको, उसके जो ज्योमेट्री है उसमें चेंज तो लाना ही पड़ेगा, इरेगुलरिटी प्रेजेंट तो होगी ही होगी, तो वहाँ पर Stress Concentration आएगा, इससे आप हटा नहीं सकते। लेकिन ये तो हमारे लिए ख़तरा है, Stress Concentration एक ख़तरा है Machine Design के लिए। मशीन एलिमेंट के डिज़ाइन में यह बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। तो हम क्या करेंगे, हम इसके इफेक्ट को कम कर सकते हैं। भले ही हम इसको पूरी तरह से ख़त्म ना कर पाएँ, इसका जो इफ़ेक्ट है उसको कम ज़रूर कर सकते हैं, मिनिमाइज ज़रूर कर सकते हैं। तो हमारे पास चार ऐसे मेथड हैं जिसके बारे में हम बात करेंगे जिससे हम Stress Concentration के इफेक्ट को कम कर सकें। अच्छा, मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर कोई मटेरियल है या कोई मशीन एलिमेंट है, अगर वहाँ पर Stress Concentration किस तरह से आएगा, ये आपकी मटेरियल हो गई, इसमें अगर बड़ा सा होल है और अगर यहाँ पी लोड लग रहा है, पी लोड लग रहा है तो स्ट्रेस लाइन ऐसी आएगी, अचानक से आएगी, अचानक से चेंज हो जाएगी, ऐसे आएगी, अचानक से चेंज हो जाएगी। तो इसकी वजह से जो सडन चेंज हुआ उसकी वजह से आपका जो मटेरियल है यहीं पर फेल कर जाएगा। तो हम क्या करेंगे, जो सडन चेंज हो रहा है, ये एक और एग्जांपल देखिए, एक और एग्जांपल देखिए, ये देखिए, ये, ये इसका क्रॉस सेक्शन कुछ और है, इसका क्रॉस सेक्शन कुछ और है। तो अचानक जो चेंज हुआ है क्रॉस सेक्शन में, अचानक जो चेंजिंग हुई है उसको हम ग्रेजुअल चेंज में कन्वर्ट करेंगे और ग्रेजुअल चेंज में कन्वर्ट करने से इसका जो इफेक्ट है Stress Concentration का वो डिक्रीज हो जाएगा। तो हम चार ऐसे मेथड्स के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से मेथड हैं। पहला मेथड है आपके पास by providing a small hole near a big hole. एक बड़ा सा होल है, उसमें स्ट्रेस, स्ट्रेस लाइन ऐसी आएगी, सट से आएगी, सट से निकल जाएगी। इसकी वजह से यहाँ पर बहुत सारा स्ट्रेस आपका जमा हो जाएगा, इससे आपका मटेरियल यहीं पर फेल कर जाएगा। उससे बेहतर है कि आप जो बड़ा होल आप बना रहे हैं उसके आसपास छोटा होल बना दीजिए, इससे स्ट्रेस लाइन ऐसे जाएगी, यहाँ पर कुछ इफेक्ट डालेगी, फिर आएगी, फिर यहाँ पर इफेक्ट डालेगी, फिर यहाँ आएगी, यहाँ पर थोड़ा सा इफेक्ट डालेगी और पास कर जाएगी। यानी कि ये जहाँ पर स्ट्रेस यहाँ पर जो जमा हो रहा था यहाँ पर वो बढ़ चुका है, डिस्ट्रीब्यूट हो गया है, जिससे आपका मटेरियल यहाँ से फेल नहीं करेगा, फेल होने से आपका मटेरियल बच जाएगा। यानी कि ये लोड आपने उतना ही लगाया है, लेकिन यहाँ पर स्ट्रेस एक जगह जमा नहीं हुआ, इस डिस्ट्रीब्यूट हो गया, जिसकी वजह से आपका मटेरियल फेल नहीं करेगा। तो पहला मेथड क्या है, by providing small hole near a big hole. जो बड़ा सा होल है उसके आसपास छोटा होल बना दीजिए, जो स्ट्रेस आएगी एक जगह जमा नहीं होगी, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी और आपका मटेरियल फेल होने से बच जाएगा। सिंपल सी बात है। अकेला रहिएगा मारा जाइएगा, दोस्तों के साथ आइए, एकता में बल है, बच जाइएगा, सिंपल है। दूसरा है avoiding sharp corners by providing a fillet radius, है ना। ये हमारा है शार्प कॉर्नर, शार्प कॉर्नर है ये। स्ट्रेस लाइन अगर मैं बनाऊँ तो ऐसे आएगी, खट से अचानक से चेंज होगी, इधर से पास होगी। यहाँ पर ये फेल होने के चांस यहाँ पर ज़्यादा है, ये सडन चेंज हुआ है, इसको ग्रेजुअल चेंज में बदल दीजिए। कैसे? फिलेट रेडियस बदल दीजिए, यहाँ पर फिलेट रेडियस लगाइए, इसको ग्रेजुअल चेंज में बदलिए, आपका मटेरियल बच जाएगा। अब जो स्ट्रेस लाइन आएगी ऐसे जाएगी और ग्रेजुअली धीरे से चेंज होकर ऐसे पास कर जाएगी और आपका मटेरियल फेल नहीं होगा। तीसरा है by providing notch at the sharp corner. Notch लगाइए आप, नॉच लगाइए, ये आपका मटेरियल है, शार्प कॉर्नर पे आप नॉच लगाइए, स्ट्रेस सब ऐसे आएगी, ऐसे आएगी, ऐसे आएगी, ऐसे आएगी, इसका इफेक्ट डिस्ट्रीब्यूट हो गया और आपका मटेरियल फेल होने से बच गया। सिंपल है ना। वही अगर एक नॉच रहता तो फेल कर जाता। यहाँ पर अपने भाइयों के साथ आइए, डिस्ट्रीब्यूट हो गया स्ट्रेस और आपका मटेरियल फेल होने से बच गया, है ना। एकता में एक शक्ति, यही एग्जाम्पल है इसका, तो इसका आप ध्यान रखेंगे। एक और मेथड है, इसको मैं अभी बताता हूँ। चौथा मेथड है आपके पास, by decreasing the nominal dia of a threaded object and make it equal to the core dia. Simple है। अगर ये आपका थ्रेड ऑब्जेक्ट है, ये आपका थ्रेड कटे हुए हैं, ये है आपका नॉमिनल डाया और ये आपका कोर डाया। इस स्थिति में अगर आप लोड लगाते हैं ना तो आपका मटेरियल यहीं से ब्रेक कर जाएगा, यहीं से आपका मटेरियल ब्रेक कर जाएगा, ठीक है। अगर आपको बचाना है इसको Stress Concentration से, तो आप क्या करिए, नॉमिनल डाया को कोर डायामीटर के बराबर कर दीजिए, आपका जो थ्रेडेड ऑब्जेक्ट है वो फेल होने से बच जाएगा। ये दोनों का, इन दोनों का जो डाया है वो इक्वल है, दोनों में दोनों इक्वल है और ये फेल होने से इस तरह से बच जाएगा, तो इसका आप ध्यान रखेंगे। तो हमने चार चीज़ें की बात करी, चार मेथड्स की हमने बात करी। सिंपल सा मेथड था, कोई ज़्यादा इसमें था नहीं कि कुछ समझने लायक, है ना। अगर इस समझने वाला था आपका Stress Concentration, मैंने उस पर वीडियो ही बनाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो वहाँ जाकर आप देखिए। Stress Concentration को समझिए कि ये क्या होते हैं, उसको रिड्यूस करें कैसे करेंगे, ये तो बड़ा सिंपल है। मैं चार मेथड बताया आपको कि बड़ा होल है उसके आसपास छोटा होल बना दीजिए, एक मेथड ये था।
sharp corner है वहाँ पर फिलेट रेडियस लगा दीजिए, ये था एक, और sharp corners पर नॉच बना दीजिए, एक ये था। अच्छा, थ्रेडेड ऑब्जेक्ट है तो उसमें कोर डाया के बराबर नॉमिनल डाया कर दीजिए, आपका जो मटेरियल है वो फेल होने से बच जाएगा, आपका जो मशीन एलिमेंट है वो फेल नहीं होगा। तो ये थी सिंपल सी बात, कैसे हम stress concentration को रिड्यूस करेंगे। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो मैं फिर से जो हमने पढ़ा है इसमें वो मैं आपको बता देता हूँ। Stress concentration को आप पूरी तरह से ख़त्म नहीं कर सकते, क्योंकि आप मशीन की अगर प्रॉपर डिजाइनिंग करना चाहते हैं तो होल तो बनेगा ही, नट बोल्ट इसमें कसाएगा ही, नॉच इस पे होंगे ही, ज्योमेट्री में चेंज होगा ही। तो stress concentration के इफेक्ट को आप इग्नोर नहीं कर सकते और उसको तो आना ही है। हाँ, अगर आप अपने मशीन एलिमेंट को फेल होने से बचाना चाहते हैं तो क्या करिए, आप कुछ ऐसे मेथड्स का अपनाइए जिसके कि आपका stress concentration का इफेक्ट कम हो जाए, मिनिमाइज हो जाए और आपका जो मटेरियल है वो फेल होने से बच जाए। तो इतनी सी बात की हमने। अच्छा, एक और बात मैंने आपको बताया भी था कि एक होल बनाइएगा तो आपका stress concentration एक ही जगह जमा हो जाएगा, एक ही जगह एक होल बनाइएगा, स्ट्रेस स्ट्रेस यहीं पर जमा हो जाएगा और आपका मटेरियल फेल हो जाएगा। उससे बेहतर है बचाने से, बचाने के लिए उसके आसपास में छोटा होल बना दीजिए। अगर नॉच है तो उसके बाद नॉच और बना, एक नहीं बनाना है, नंबर्स ऑफ बनाइए, नंबर्स ऑफ बनाइए और नॉच बनाइए, होल बनाइए। एकता में बल है, वही सिंपल सी बात है, एकता में बल है। अकेले आइएगा टूट जाइएगा, दोस्तों के साथ आइए, भाइयों के साथ आइए, बच जाइएगा, सिंपल है ना। तो ये छोटी सी बात थी, स्ट्रेस को कंसंट्रेशन को इफेक्ट को हम रिड्यूस कर, कर सकते हैं। मैं जो पिछला वीडियो है उसका लिंक इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उसको वहां से देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो बताइए कमेंट सेक्शन में ये वीडियो आपको कैसी लगी, इस वीडियो के बारे में, हम हमारे इस चैनल के बारे में आपकी क्या राय है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अच्छा, अगर कोई ऐसे टॉपिक हैं जो आपको परेशान करते हैं, जल्दी समझ में नहीं आते, तो उसको भी आप बताइए, हम उससे वीडियो लाएंगे और आपको बताएंगे कि ये क्या है। अच्छा, आप हमारे Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पर कोई भी अपने कोई डाउट जो है आप वहाँ से पूछ सकते हैं, हम वहाँ पर आपका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। अच्छा, ठीक है, तो ये छोटी सी बात थी stress concentration के इफेक्ट को रिड्यूस करने वाली। I hope आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में, और मुझे जी दीजिए इजाज़त। Thank you.